Thank you to the Indian people and to Prime Minister Narendra Modi ji for your very strong moral support to Israel.
Modi के इस ट्वीट पर Israel के जो राजदूत हैं Bharat में, उन्होंने thank you लिखा है और टैग किया है पीएमओ इंडिया को, प्रधानमंत्री के कार्यालय को।
इंडिया कहता है जी कि हम अपने ब्रह्मोस मिसाइल भेजना चाहते हैं ताकि हम जो Israel है हमास को सबक सिखाए।
अमरीकी सदर ने धड़ल्ले से Israel का साथ ना छोड़ने का ऐलान करते हुए करते हुए दो टोक कहा कि अमेरिका Israel के साथ खड़ा है। Israel फ़लस्तीन कशीदगी पर मुख्तसर ख़िताब में कहना था कि Israel की सलामती के लिए हमारी हिमायत चट्टान की तरह मजबूत और गैर मुतज़लज़ल है।
इंडिया ने जिस तरीके से क्लियरली ये मैसेज दिया है, उनके प्राइम मिनिस्टर ने ये मैसेज दिया है कि हम Israel के साथ खड़े हैं। पाकिस्तान की गवर्नमेंट इस सिचुएशन में क्या स्टांस रखेगी, किसके साथ खड़ी होगी?
ऐसा नहीं करना चाहिए था हमास के लोगों को, लेकिन बहरहाल ये किया जा रहा है। और एक फौजी औरत जिसको मारा गया है उसकी डेड बॉडी को लेकर
Israel ने जवाबी कार्रवाई में गजा पर बमबारी शुरू कर दी, कई मकामात को निशाना बनाया। बताया जा रहा है कि 480 फ़लस्तीनी शहीद और 1900 से ज़ायद ज़ख्मी हुए हैं।
Israel declared state of war against Hamas. दुनिया एक नई जंग में इस वक्त दाखिल हो चुकी है।
इसराइली फौज ने दावा किया है कि लबनान की सरहद के साथ हिजबुल्लाह के ठिकाने पर हमला किया गया।
हमास ने जो वायलेंस शुरू किया है इनको नहीं करना चाहिए था।
Israel की तरफ से जो ऑपरेशन गजा पर लॉन्च किया गया वो आयरन सोर्ड के नाम से अब जाना जा रहा है।
हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। Hindustan special में आपका स्वागत है दोस्तों। Israel और फिलिस्तीन के आतंकी संगठन हमास के बीच जंग शुरू हो चुकी है। पहले हमास ने Israel में 5000 से ज्यादा रॉकेट दागे। जवाब में Israel ने गाजा पट्टी की कई बहुमंजिला इमारतों को जमींदोज कर दिया। दोनों देशों के बीच जंग में अभी तक कम से कम 500 से ज्यादा लोग मारे जा चुके हैं। हमास द्वारा किए गए आतंकी हमलों के बाद दुनिया दो खेमों में बंट गई है। एक तरफ हमास को ईरान और पाकिस्तान ने समर्थन दिया है तो दूसरी तरफ Bharat ने Israel से दोस्ती निभाने की बात कही है। हमास के हमलों के बाद Israel ने मिले समर्थन पर Bharat को धन्यवाद किया है। इसके बाद सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर इंडिया विद Israel ट्रेंड कर रहा है। Israel के विदेश मंत्रालय की डिजिटल डिप्लोमेसी टीम ने आधिकारिक एक्स अकाउंट पर कहा, धन्यवाद Bharat. एक तस्वीर भी साझा की जिसमें एक्स पर Bharat Israel के साथ है ट्रेंड कर रहा है। दूसरी तरफ Israel ने पूरी ताकत के साथ हमास पर हमला कर दिया है।
Israel की तरफ से जो ऑपरेशन गजा पर लॉन्च किया गया वो आयरन सोर्ड के नाम से अब जाना जा रहा है, उसका नाम ये रखा गया है। और Israel की तरफ से गजा पर हमला किया गया चंद घंटों के बाद, और उसमें अभी तक इतनी ही तादाद में यानी कि टू थ्री हंड्रेड के करीब हलाकतें और टू थाउजेंड से ज़्यादा वुंडेड और ज़ख्मी कहे जा रहे हैं। तो गज़ा की तरफ फ़लस्तीनी भी इस वक्त मर रहे हैं। हमास ने यह हमला क्या सोच कर किया? क्या ये उसकी पहले से प्लानिंग थी?
एक तो ये कि हमास को सपोर्ट करने वाले कौन से कंट्रीज़ हैं। हमास को सपोर्ट करने वाले दुनिया में तीन बड़े कंट्रीज़, तीन से ज़्यादा कंट्रीज़ कहे जाते हैं, लेकिन जो हमें नज़र आते रहे पिछले चंद सालों में वो कतर, वो टर्किया और इसके अलावा वो है ईरान। तो ख़ास तौर पर कतर की तरफ से ईरान को वेपनाइजेशन किया, किया गया, यानी उनको हथियार दिए गए, उनको फंड्स दिए गए, डॉलर्स की बारिश की गई हमास पर, और टर्की जो है वो भी इसी तरीके से सपोर्ट करता रहा। और अब यूएस की तरफ से जो स्टेटमेंट अभी मैंने कुछ देर पहले देखी, उसमें ये बताया गया है कि हम अभी ये देख रहे हैं कि ईरान इस हमले के पीछे था या नहीं था, ईरान इसमें मुलव्विस है या नहीं है, इसको देखा जाएगा। क्या इस हमले में हमास के पीछे और भी कंट्रीज़ मौजूद हैं और यही इस जंग को बढ़ावा देंगे और आगे बढ़ाएंगे। इसकी वजह यह है कि अब दुनिया मज़ीद तकसीम होगी, हमें डिवीज़न और भी नज़र आएगी। पहले ही हम देख रहे थे कि शिफ्ट्स नज़र आ रही थी, ब्लॉक्स बन रहे थे, एक ऐसी जो है वो सीढ़ी नज़र आ रही थी जिस पर चढ़कर हर कोई एक जंग की तरफ बढ़ रहा था, और अब ये बिल्कुल सामने आ गई है बात। लेकिन एक इसमें सवाल ये भी है कि Israel का वो डिफेंस सिस्टम जो कि आयरन डोम कहा जाता है वो कैसे नाकाम हो गया, उसके बारे में भी लोग बात करते हुए नज़र आ रहे हैं। लेकिन इस वक्त क्या कौन किसका साथ देगा, अगर हम इस पे बात कर लें, क्योंकि इसको, इस जंग को अब Israel का नाइन इलेवन कहा जा रहा है, नौ ग्यारह Israel का कहा जा रहा है। और इसमें एक बात मैं ज़रूर करना चाहूँगी कि जो इस्लामिस्ट या एक्सट्रीमिस्ट अगर किसी पर हमला करते हैं तो सिविलियंस हर जगह के हर तरफ मासूम होते हैं, उनके मरने पर और सिविलियंस की हलाकतों पर, जैसे कि हमास ने जो हमला किया है तो इस वक्त हमास इन्वेडर नज़र आ रहा है और उसने उनके सिविलियंस पर भी हमला किया, तो वहाँ के मासूम शहरी मारे जा रहे हैं, लेकिन बेशुमार लोग ऐसे हैं जो उस पर खुश, खुशी के शादियाने बजा रहे हैं। पैलेस्टीन का तो चलें ये करना बनता है क्योंकि पैलेस्टीन का कॉन्फ्लिक्ट है, पैलेस्टीन और Israel का ये डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट है, वो अगर कर रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ वहीं पर पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर भी और भी ऐसे जैसे टर्की के और कुछ कंट्रीज़ जो कि सपोर्ट करते हैं हमास को, उस पर मासूम लोगों की हलाकतों पर खुशियाँ मनाना, सेलिब्रेट करना, ये किसी भी सूरत जायज़ नहीं है। इसको हम कंडेम करते हैं और कंडेम किया जाना चाहिए।
इंडिया कहता है जी कि हम अपने ब्रह्मोस मिसाइल भेजना चाहते हैं ताकि हम जो Israel है हमास को सबक सिखाए। अब देखें, इट्स नॉट सो सिंपल, ये कोई इतना सिंपल नहीं है। This is not an, I don't consider this is an Arab Israel Palestine, this is basically being looked at Jew and Muslim war भी इसको आप कह सकते हैं। ये ज्यूश एंड मुस्लिम की भी वॉर है, ठीक है। और ये उसी बेस के ऊपर सारे मुसलमान जो हैं वो इकट्ठे होते रहे माजी में और ये सारी चीज़ें चलती रही। अब देखें कि ये अगर फॉर एग्जांपल, ज़ाहिर बात है इंडिया अपने ब्रह्मोस मिसाइल चाहता है हालात को गरमाने के लिए, माहौल को गरमाने के लिए, लेकिन ज़ाहिर बात है उन्होंने कोई भेजने तो थोड़े ही हैं इस हवाले से। लेकिन उनकी जितनी अच्छी दोस्ती है Israel के साथ, Israel अगर चाहे तो वो कहेंगे हाँ जी ठीक है, और लेकिन because Israel and फ़लस्तीन दोनों ये समझते हैं, सॉरी Israel एंड इंडिया ये दोनों समझते हैं that both of these countries have to face a Muslim resistance, so we need to, जिसे कहते हैं ना, कंप्लीटली uh, इनको एक एलिमिनेट कर देना चाहिए। uh, मैं समझता हूँ कि सऊदी अरब ने एक जो एफर्ट शुरू की थी उसको आगे चलना चाहिए था। ये जिन एक्टर्स ने भी इसको हालात को ख़राब करने की कोशिश की है, ठीक है, उन्होंने बड़ी ज़्यादती की है। अब होगा यही कि Israel जो है वो दोबारा कोई करेगा तो हालात फिर ज़्यादा मारेगा। उनके पास ताकत है, इंटरनेशनल सपोर्ट है, यूनाइटेड नेशंस है, सिक्योरिटी काउंसिल है, वो आपको उड़ा के रख देंगे। अगर 2020 में जो यूएई ने नॉर्मलाइजेशन करने की कोशिश की थी बहरीन और इनके साथ Israel के साथ, ठीक है जी, तो जिसे वो कहते हैं ना इजिप्ट, और इजिप्ट ने 1979 में रिकग्नाइज कर लिया, जॉर्डन ने 1994 में कर लिया, फिर यूएई और बहरीन सामने आ गए, उन्होंने भी रिकग्नाइज शुरू कर लिया। इब्राहिम अकॉर्ड इसका नाम दिया गया था और इसके बाद अब इंडिया, सऊदी अरब भी बीच में आ गया था, ठीक है जी, और फिर चीज़ें बहुत ज़्यादा बेहतर होनी शुरू हो गई थी। और जिसे वो कहते हैं ना कि लगता है ऐसा था जैसे शायद अरब Israel नॉर्मलाइजेशन होनी शुरू हो गई है। लेकिन ये बीच में कुछ लोग दोबारा पड़े हैं और उन्होंने जिसमें हम जो Benjamin Netanyahu is a simply hawk, वो भी हॉक हैं, बड़े सख्त किस्म के हॉक हैं। और अगर आप देखें तो रिसेंटली ये जो डेवलपमेंट्स हुई हैं ये दिसंबर 20 में 2022 में, ये जो Israel की तारीख की सबसे ज़्यादा the most far right and religious government है इस वक्त, ठीक है, जो दिसंबर 2022 में आई।